सब्सक्राइब करें हमारे यूटूब चैनल को और प्रेस करें बेल आइकन को ताकि आपको मिलते रहे हमारे नोटिफिक्शन सबसे पहले वेल तो अब यह जो नियूस है शायद हो सकता है कि जो होंडा सीबियर टूफिटी आरा टूफिटी विरेंट के जो वेट कर रहे तो हो सकते है उनके शायद डिसपाइंटिंग हो और एक वैसे गूद नियूस भी है मैं आपको बाद में सुनोंगा जो इस बाइक को रिप्ले उसके साब से दुस्तों है अपर होंडा सीबियर ट्री अंडड़ आने वाली है और बेसिकल यह जो बाइक है यानिकी सीबियर ट्रींड़ आरा यह जो है रिप्लेस कर दीके टूफिटी आरा र को जो की इंटरनेशनल वेरियंट में है और इंडिया में जो अभी तक आई न नहीं किया तो उसकी ज़िए से यहां पर कोई लुक्स है ने लेगिन जो है बेसिकली इस सिरीज के उपर ही जो है डिपेंड रहने वाले इंपार होने वाली तो लोक्स सीबियर सीरीज सीरीस के जो लुट्स है वो काफी जबज सी तो यहां पर आइठिंग खींटा करने के लिख हुई थी कि CBR 250RR यह इंडियन मार्केट में आने वाली है हाला कि दूस्तों कहीं ना कहीं यह चीज मुझे पता थी कि बाइक आएगी नहीं कि इंडिया में आज तक दूस्तों कोई आए निया जो कि ट्विन प्रेवल्स इंजिन और उसके प्रैस जोईन ने रभूत थाई से तीन लाक हो तो यह काफी नामुंकिन साही था कि जो इंडियन मार्केट में हो लेकिन आप दूस्तों सी बियार थी अंड़ यह आने के चांस है लेकिन स्टिल दूस्तों पावर वगर यह उतना मैच करता है अल्स दूस्तों यह वां कि आर्थी है तो यह तीन से चार बाइक से जो अब इंडियन मार्केट में है तो काफी पॉसिबिटिस है कि जो है यहां पर होंडा की सी बैट आर भी आ जाए अब दूस्तों कर लू यहां पर इसके पावर स्पेसिफिक्शन बारे में एंजिन के बार मैं तो इस बाक के दर आपको जो है 300cc इंजिन मिलेगा जो कि लिक्विट कुल्ड फोर श्रोक डी ओ एच से सिंगल से इंजिनर रहेगा और जो आपका लिक्विड कुलिंग है वह संदर मिलना माला है जो क काफे पॉसिबिलिटीज है कि होंडा सीविए 300 जो है इंडियन मार्केट में लॉंच करते हैं इसके काफे जाधा हत्तक पॉसिबिलिटीज है विकोज सब इस्प्रसिफिक्शन फीचर्स प्राइसिंग जो सभी इंडिया मार्केट के सब से मैच करता है तो यह भी जो बाई जो है इन डिरेक्ली डिपेंड अफेक्ट पड़ रहा है विकोज ऑफ पॉर्न वायरस तो 2020 में इसके आने के चांसे काफी कम है अब दुस्तों अब बात कर लो यह बाई के वारे में तो यह बाई काफे अची हो सकती है डायकली कॉंपिट कर सकते है इन तीनों बाईक से मैं आपको बताया जैसे की निंजा है कावा सकी की उसके बाद में आपका आर सी है आर थी है यह मां की तो इन बाईक से डार्कली कॉंपिट करीगी और मैलेज के अगर दूसरे में बात कर लो तो इस बाईक का मैलेज आपको मिलेगा सीटी में नियर अबोट वह रहेगा 35-36 किल है और है अब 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 बात कर लो इंस्टों को इसके अदर देने वाला है जो सब भी जो है लेटेस फीटर मिल देगा जैसे की इसके बात में आपका है इंजिन हिट तेमरेचर यह सब जो एडवांस वीचर में मिलेगा कि फुली डिजिटल रहेगा यह क्लस्टर और टी ए पोसिटिस नहीं है कि होन्डा की वाइक में हुआ है तो उसके बारे में कोई भी यहांपर एक्सपेक्टेशन हमने रहा है अब दूस्टर बात करो हैडलांस की बारे में काफे चंश है कि आपको LED headlamp नम्स मिल रहे है तो काफे सारे पॉसिटिटिस है कि आपको फुल में LED head तो उसके काफे सारी एक्सपेक्टेशन है यानि की उमीद है तो अभी के लिए तो यहीं थे कुछ अपडेट्स ऑन हुंडा CBR250RR and CBR300RR अब दोस्तो आपको यहां पर जो कोई बाड़ा डिफरेंस क्रेट नी होता है अब आए अनों कि CBR250RR का जो लुक्स था वो काफे जबर्स था शायद CBR300 का जो लुक्स है वो इतना अच्छा नहों हो जो इंडियन मार्केट में लेकिन दोस्तों इंडियन मार्केट मे यहां आइसा क्यों करते हैं यहां अपर काफी लूग बाड़ा करने के लिए तयार काफी excited है मुझे दूस्तो परसनली इंस्टेक्डाम पर काफी मैसेस यां प्रहूंद आप रहों जो इंडियन बाड़ा रहें बद धीक है अब दूस्तों सीबीबर के बारें में वेट करे सब्सक्राइब तो आप जो स्पेसिफिक्शन चाह रहे तो नहीं विले तो जब तक ऑफिचर लाउंच डेट कमपनी खूद नहीं वतली तब तक जो वेट करके फायदा निया तो आज के दरप में भी जो है इंडियन मार्केट में काफी अच्छे उप्शन अवेलेबल है स्पेट मत करो और बाय करना है तो बाय कर लो और जोस्तो आज के सुरक लिए नहीं अगर विड़ो अच्छे लागो तो लाइक जरू कर देना मैं में विलूंगा कल अब को मारे एक नवड़ो के साथ में तब तक लिए बाय बाय टेक क्यों